देखिए, बिहार में अगर किसी भी चीज़ से लालू प्रसाद जी का नाम जुड़ जाता है तो अपने आप में चर्चा का विषय हो ही जाता है, चाहे वह घरेलू विवाद हो या ज़मीन संबंधी विवाद हो। हमारे साथ हैं लालू प्रसाद जी के भतीजे nagendra rai। दिन भर चर्चा का विषय रहा कि ज़मीन संबंधी मामले में गोलीबारी हुई है, इनके ऊपर केस भी हुई है, लेकिन बिल्डर नितिन जो है इनके ऊपर केस किए हैं और दो करोड़ रुपए रंगदारी की मांग की है। लेकिन यहाँ आने के बाद मामला कुछ और लग रहा है। सुभाष चंद्र राय हैं, उनके साथ इनका केस चल रहा था। क्या है पूरा मामला, हम बात करेंगे। आज आपके ऊपर रंगदारी का मामला है और एफआईआर दर्ज हुआ है, क्या है मामला?
देखिए, बहुत सिंपल सा बात है कि पहला कि मैं लालू जी का भतीजा हूँ और एक सिंपल वर्ड हो जाता है रंगदारी। मतलब किसी डॉक्यूमेंट्स को देखना नहीं है, कोई बात करना नहीं है, बस पुलिस के साथ मिलकर रंगदारी का केस कर दो। nagendra rai हैं तो इनको रंगदारी का केस कर दो और इनको बदनाम कर दो, जबकि कोई एविडेंस कहीं भी नहीं रहता है। तो आज का जो मामला है कि जो नितिन का जो बात आ रहा है कि दो करोड़ रंगदारी की बात है, जब मैं उसको पहचानता नहीं हूँ, जानता नहीं हूँ, वो मेरे ज़मीन में कहीं इन्वॉल्व नहीं है, हमारे ज़मीन में इन्वॉल्व है सुभाष चंद्र राय, जो बार बार ऐसे ऐसे बिल्डर क्रिमिनल को लेकर के आता है और वहाँ पे डिस्प्यूट पैदा करता है, वहाँ घटना दुर्घटना करवाने का हमेशा कोशिश करते रहता है। ये सारा काम सुभाष चंद्र राय का है। इस ज़मीन ये खतियानी संपत्ति है बुलाकी गोप का, जिसका किशुन राय, सुशील राय, रघुनंदन राय, उन लोग का ज़मीन है जो ननिहाली संपत्ति है, और उस ज़मीन को मैंने 2010 में लिया था।
मेन जमीन है किसका?
और
दावे कर रहे हैं ये नितिन जो है बिल्डर,
नितिन से अगर दावा करें कि हमारी संपत्ति है और हमको बदनाम कर रहे हैं तो उनसे मांगा जाए डॉक्यूमेंट्स कि तो आपकी संपत्ति है तो किस आधार पे आपकी संपत्ति है, उनसे मांगा जाए। और ये भी मांगा जाए कि उन जो दो, तो दो करोड़ की रंगदारी मांगी है वो किस माध्यम से मांगी गई, ये भी बता दें वो हमको।
उन्होंने कहा है कि nagendra rai ने अब फ़ोन करके अपने आदमियों से दो करोड़ रुपए की मांग की है।
ठीक है, तो अगर हमारे आदमी ने फ़ोन किया तो उसका नंबर दिया जाए कि किस आदमी के थ्रू हमारा फ़ोन आए। पुलिस तो सब जानती है, वो नंबर देख लेगी पुलिस और ये पता कर ले कि मेरा वो आदमी है कि नहीं है, कि फर्जी है क्या। ये सारा बना बनाया चीज़ है, ये सिर्फ बदनाम करने का और अपने बचने का वो कोशिश कर रहा है, क्योंकि पुलिस ने जब्ती किया है सारा सामान और दूसरा केस का वो उसने कानून का उल्लंघन किया है, तो अपने बचने के लिए इस तरह का बदनामी कर रहा है कि भाई इनको करोड़ों का संपत्ति का जो है कैसे कब्जा किया जाए, इनका रंगदारी का कैसे, अ, अ, केस किया जाए, रंगदारी के नाम पे कैसे इनको बदनाम किया जाए। बस इन लोग का कोशिश यही है कि बदनाम कर दिया जाए और सरकार को बदनाम कर दिया जाए।
नितिन ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें कुछ आवाज़ें आ रही हैं जिसको वह बता रहे हैं कि nagendra rai के जो गुर्गे गए थे उन्होंने फायरिंग की है। हालांकि पंजाब केसरी इसको पुष्टि नहीं करता है, लेकिन उन्होंने कहा है कि हथियार के साथ गए और गोलीबारी भी किया है। कितना सच?
देखिए, ये सब बोले ना कि बिल्कुल ही गलत है, वहाँ कोई फायरिंग नहीं हुई है, पुलिस खुद आई है और उसको सब जब्त करके ले गई है। और मैं दस बजे तक पुलिस के साथ था, तो फायरिंग की बात ही नहीं होती है वहाँ पे। पहला चीज़ कि मैं तो इसको जानता ही नहीं, तो फायरिंग का बात कहाँ से हो जाएगा।
और पुलिस के साथ में वो जब्ती करवा के मैं थाने गया हूँ, एप्लीकेशन लिखा हूँ, थाने में जाके रिसीव कराया हूँ। तो ये बातें कहाँ से बीच में आ रही है कि भाई फायरिंग हुई या रंगदारी की बात हुई। जिस आदमी को हम पहचानते नहीं है, जानते नहीं है, बिना एविडेंस का कहता है कि हमारा ज़मीन है, कभी कहता है कि फ़ोन से बोला गया, कभी कहता है कि आम लोगों के बीच में बोला गया। तो एक जगह पे तो आ जाए कि सही क्या है, हमारे पास इतने डॉक्यूमेंट्स आप देख लीजिए। और वो जो है बीच में अभी आ गया, इसके पहले भी एक बिल्डर थे राजीव नयन नाम के आदमी, उसके पहले भी थे आपको नूतन कंस्ट्रक्शन वाले, उन लोगों ने सब जब देखा कि पेपर पर यह है तो सब बैक हो गया।
वीडियो में दिख रहा है कि सरकारी आमीन नापी कर रहे हैं, उसके बाद उनके साथ पुलिस प्रशासन के भी लोग हैं। ये पुलिस प्रशासन के लोग अगर ज़मीन पर 145 धारा चल रहा है तो फिर पुलिस प्रशासन की उपस्थिति क्या बताता है?
यही बताता है कि सब लोग मिले हुए हैं और हमारे ऊपर जो केस किया गया है ये भी बताता है कि थाना भी मिला हुआ है, क्योंकि हमको किसी भी तरह से कैसे अपमानित किया जाए, कैसे हमको इस ज़मीन से हटा दिया जाए, ये सारा मिली भगत सीओ थाना या जितने भी लोग हैं या सुभाष चंद्र राय हैं, चाहे बगल का जो ज़मीन मेरा कब्जा किए हुए है अशोक गुप्ता, ये सब मिल करके एक षड्यंत्र के तहत चाहता है कि इनको बदनाम करें और ज़मीन को कब्जा कर लें।
वर्तमान में महागठबंधन की सरकार है, आप उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के रिश्ते में चचेरे भाई भी लगते हैं। क्या लग रहा है आपके साथ जो इस तरह से किया जा रहा है राजनीति से प्रेरित है?
हमें तो अभी यही लग रहा है कि राजनीति से प्रेरित है, क्योंकि इनको बदनाम करेंगे तो वो बदनाम होंगे, लेकिन हम बिल्कुल ही निश्चिंत हैं क्योंकि मैं डॉक्यूमेंट्स के साथ हूँ, कानूनी लड़ाई लड़ रहा हूँ, इसलिए कोई बदनाम भी करेगा तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप लोग के सामने सारा कागजात पड़ा हुआ है कि मैं सही हूँ कि गलत हूँ।
तो देख रहे थे लालू प्रसाद यादव जी के भतीजे nagendra rai जो हैं, साफ तौर पे कह रहे थे कि इनके ऊपर जो आरोप लगा है, गोलीबारी का आरोप है, दो करोड़ रुपए रंगदारी का जो आरोप है वह सरासर गलत है।
हाँ बस बस, ये देखिए आरटीआई का रिपोर्ट,
पुलिस प्रशासन की उपस्थिति में यह सब हुई है, राजनीति से प्रेरित बताया जा रहा है।
कम कम करी कम।
अब देखना होगा कि सच्चाई क्या है, जांच का विषय है।
ये देखिए सुभाष चंद्र राय पे केस किए हैं जो उसका है एफ I R.
पटना से पंजाब केसरी टीवी के लिए संजीव की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।